सीवलिंग पर अच्छत यानि चावल, चीनी, दूर्थ चढ़ाने से क्या होता कहीं आप ये चढ़ा के गल्ती तो नहीं कर रहे हैं? तो नहीं आप बिल्कुल गल्त नहीं कर रहे हैं क्योंकि महादेव को चावल, चीनी, दूर्थ, गेहूं ये सब बहुत ही पसंद है आईए हम आपको बताते हैं कि सब को महादेव पर यानि सीवलिंग पर चढ़ाने से क्या होता है? आपको बताते हैं कि सब कर दो आपको बताते हैं कि सब कर दोड़ाने से क्या है झाल झाल